तो अब हम लोग देखने वाले हैं types of redox reaction redox reaction यहाप आप देख रहा है four types के है combination reaction, decomposition reaction, displacement reaction and disproportionation reaction तो यह पहला है आपका combination reaction reaction in which two atoms and molecules combine together to form and third molecule is called combination reaction आप यहाँ पर देख रहा है कि यहाँ पर magnesium और nitrogen combine करके Mg3 into form कर रहा है अब यह आपका redox reaction है या नहीं है यहाँ यहाँ पर check करते हैं तो देखिए magnesium अपने free state में है इसलिए इसका oxidation number है इसका oxidation number है वो 0 है nitrogen भी अपने free state में है यह oxidation number 0 है magnesium का यहाँ oxidation number क्या हो जाएगा plus 2 ठीक है plus 2 होगा और nitrogen का होगा minus 3 तो total charge कितना होगा 3 into plus 2 plus 6 आप यहाँ पर 2 into minus 3 minus 6 ठीक है तो आप देख रहे हैं 0 से plus 2 कि तरफ जा रहा है मतलब magnesium oxidize का रहा है और nitrogen 0 से minus 3 पर जा रहा है मतलब यह reduce कर रहा है मतलब यह redox reaction है तो आप एदम ध्यान दीजिए इस बात को कि अगर combination reaction में two or more reactant combine होकर एक product बना रहा है तो इस case में कम से कम एक element आपका free state या pure state में होना चाहिए इसा नहीं कि दो molecules combine होकर एक product बना रहा है और तो इस case में आपका कोई भी एक molecule elemental state का होना चाहिए मतलब free state में होना चाहिए या तो atomic state में या तो free state में होना चाहिए तब यह आपका क्या हो जाएगा combination reaction redox reaction होगा इसी तरह से हम देखते हैं carbon का यहाँ पर reaction दिया हुआ है carbon plus O2 is equal to CO2 carbon free state में है इसलिए oxidation इमर 0 है oxygen pure state में है CO2 देखते हैं oxygen के उपर minus 2 charge होगा carbon के उपर क्या हो जाएगा plus 4 charge होगा ठीक है तो जब carbon से हम 0 से plus 4 पर जाते हैं तो यहाँ पर क्या हो रहा है oxidation हो रहा है ठीक है और जब oxygen में हम देख रहे हैं कि 0 से minus 2 पर जा रहा है इस case में क्या हो रहा है reduction हो रहा है तो यहां पर आप देख रहे हैं कि यहां पर oxidation reduction simultaneously हो रहा है इसलिए यह क्या है redox reaction है clear हो गया तो वैसे reaction जिसमें oxidation और reduction simultaneously होता है उसको हम रख redox reaction बहुते हैं यहां पर हम देख रहे हैं कि दोनों example में reaction में oxidation और reduction simultaneously हो रहा है तो यहां पर हम लिफ्ट देते हैं नोट में आप लिस्ट वन आफ दो र्यक्तंट इस्ट भी इन पी और प्रिवर्स्टेट प्रिवर्स्टेट आप जानते हैं तब यह आपका रिडॉक्स रियक्षिन होगा अगला टाइप जो है यह यह अधिक्स्ट में क्या होता है कि बहुत हीip टू आपस में क्माइन होकर करता है और यह कोई सब्स्टांस है जो़ह डिकंपोज होकर वह आपकत तू और मोर इसलिकोशी में इसलिए कर दे 170 में इसमें कोई एक elemental state में उना चाहिए तभी यह आपका क्या होगा redox reaction होगा यहां के देखिए decomposional reaction are those in which when a molecule breaks down to form two or more component at least one of them must be in the elemental state तो यह जो point लिखा होगा है इस पे अब ध्यान देना तब जाकर यह redox reaction होगा तो वैसा reaction जिसमें एक molecule बेख होकर टू और more substance में dissociate हो जाता है उसमें कम से कम एक component elemental state में होना चाहिए free state या pure state में होना चाहिए जैसे यहां पर देखिए KClO3 यह dissociate हुआ तो यह KClO2 में dissociate हो गया तब यहां पर देखिए O2 जो है pure state है elemental state में oxygen का pure state है तो हम यहां पर देखते हैं यह कैसे आपका redox reaction है कि अब के जो है alkali metal है इसका oxidation नमर क्या हो जाएगा plus 1 oxygen का हो जाएगा minus 2 जानते हैं season का जो general oxidation नमर होता है वह minus 2 होता है तो टोटल निगेटिव चार्ज हो गया वह minus 6 हो गया तो यहां पर CL के ऊपर क्या होगा कि यहां पर हो जाएगा plus 5 तब यहां पर total positive charge कितना हो गया plus 6 यहां टोटल निगेटिव चार्ज हो गया minus 6 के CL के case में देखते हैं को यहां पर के कैऊपर plus 1 होगा around क्यों पर minus 1 होगा टिक है और 12 के के समय होगा तो यहां स्यांगे तो oxygen minus 2 से जा रहा हिए माइनस तू से जव जिरो के जाएगा तो इस केस में क्या हो रहा है यहां पर loss of electrons हो चार्व रहा है यह आपका हो जाएगा CEL को अगर हम देखे गौब करें तो CEL plus five से minus one पे जा रहा है तिक है मतलब यह gain कर रहा है और यहां पे loss हो रहा है तो यहां पे oxygen oxidize कर रहा है और chlorine जो है reduce कर रहा है plus five से minus one पे जा रहा है तो यहां पे oxidation reduction दोनों simultaneously हो रहा है यह इसलिए redox reaction है तिखेता उतना स्पेस नहीं है इसलिए मैंने प्रॉपर में लिखा आप समझ रहेंगे इस केसमें हम देखते हैं सी एस टू तो हाइड्रोजन यहां पे कैल्सियम है कैल्सियम का तो यह जीरो हो जाएगा और यहां पर हाइड्रोजन अभी जीरो फ्यांब देखी है कैल्सियम प्लस डू से 0 पर जारा है मतलब गेन व्लक्तौन होगा है कि reduction हो रहा है और hydrogen के case में minus 1 से 0 के तरफ जा रहा है minus 1 से 0 के तरफ जा रहा है तो इस case में यहां पर क्या हो रहा है loss of electron हो रहा है इसलिए यह क्या हो रहा है oxidation हो रहा है तो oxidation और reduction simultaneously हो रहा है इसलिए यह reaction भी आपका क्या है redox reaction है इस चीज़ को आप ध्यान दिजे कि इसमें आपको ध्यान देना है कि at least one of the product should be in the elemental state, इस चीज़ को अगर आप ध्यान देंगे तो decomposition reaction भी आपका क्या होगा, redox reaction होगा, तो next slide पे चलते हैं, अगला जो है displacement reaction, displacement reaction आप लोग 10th में, types of reactions में आपर चुके हैं, तो displacement reaction क्या होता है, नाम सी पता चल रहा है, displacement reaction का मकलब है कि one substance दूसरे substance को displace करता है, अब displace कौन करेगा, तो more reactive substance, less reactive substance को displace करेगा, तो यहाँ पर देखिए, और reaction in which an atom or an ion in a compound is replaced by an atom or ion of another element is called displacement reaction, एक reaction में, एक compound में, एक substance, दूसरे substance को displace करता है, तो उसको कहते हैं, displacement reaction, जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर X है, और यहाँ पर यह एक compound है, YZ, तीक है, अब यह X ने क्या किया, एक्स ने इस Y को displace कर दिया, तीक है, और यह Y बाहर नकल गया, और यह X जो है, Z के साथ compound मना दिया, और Y को बाहर displace कर दिया, तीक है, तीक है, तो य जो है यह बाहर के तरफ हो गया और X, Z के साथ compound बनाया और Y displace हो गया इसका मतलब है कि X जो है Y से ज्यादा reactive है वो reactive है इसलिए X ने Y को displace किया है तो यह आप समझ लीचे इसको हम लोग displacement reaction का भी दो type होता है single displacement reaction और double displacement reaction तो यह मैं single displacement reaction है ठीक है अभी single displacement reaction का भी एक आपका type क्या होगा types of displacement reaction है metal displacement reaction and non-metal displacement reaction metal displacement reaction में क्या होता है कि एक more reactive जो metal होगा वो less reactive metal को उसके compound से displace कर देगा ठीक है और non-metal displacement reaction में क्या होगा कि एक metal non-metal को displace करेगा for example metal को आप अगर acid में डालते हैं acid में से hydrogen displace होकर hydrogen gas गना देगा तो hydrogen क्या है non-metal है यह कहो गया metal displaces non-metal एक ऐसा भी example होता है जिसमें stronger non-metal weaker non-metal को displace करका इसके compound का compound से ठीक है इसको हम लोग फिर आगे देखें यहाँ पर देखिए metal displacement reaction यहाँ पर दिया हुआ है यह है metal displacement reaction in this reaction a metal in the compound is displaced by some other metals in the uncombined or elemental state इसमें क्या लिखा हुआ है कि एक metal जो है एक compound में से other metal को displace करता है तो यहाँ पर जैसे देखिए CUSO4 aqueous medium में है और यह zinc metal solid में अब आप जानते हैं कि जब हम activity series देखते हैं तो activity series में जो element geometal higher position पर होता है वो ज्यादा reactive होता है तो आप activity series आप देखेंगे तो उसमें zinc जो है copper से ज्यादा reactive है इसलिए वो higher position पर है तो zinc क्या करेगा copper को displace कर देगा इसी के solution से इसी के compound से तो zinc ने क्या किया copper को displace किया और खुद solution मना दिया ZNSO4 और copper को बाहर कर दिया इसका मतलब है कि copper is less reactive than zinc तो zinc displaces copper अब zinc और copper दोनों metal है इसलिए इसको बोलते हैं metal displacement reaction बोलते हैं इस case में देखिए aluminium है है aluminium aluminium CR2O3 chromium chromium आपका metal है aluminium क्या कर रहा है copper को displace करके उसको free state में convert कर दिया और खुद aluminium oxygen के सब compound मना दिया AL2O3 तो यह आपका क्या बन दिया यह भी metal to metal displacement reaction है अब यह कैसे आपका reduction reaction है यह हम्त्रा check करके देखते हैं ठीक है यहां देखिए zinc अपने free state में है इसलिए इसका oxidation निमर क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा copper SO4 SO4 का charge टोटल होता है माइनस 2 तो copper का charge क्या होगा प्लस 2 ठीक है यहां पर देखते हैं जब copper free state में इसका oxidation में 0 होगा SO4 माइनस 2 का charge माइनस 2 होगा और zinc क्या हो जाएगा प्लस 2 तो अब यहां से आप देख रहे हैं कि zinc zero से plus 2 हो रहा है मतलब यह oxidize कर रहा है ठीक है और copper plus 2 से zero हो रहा है मतलब यह क्या हो रहा है gain of electron का reduce हो रहा है इसका मतलब है कि इस reaction में oxidation और reduction दोनों हो रहा है ठीक है इसलिए reaction क्या है redox reaction है ठीक है तो copper plus 2 charge पर है यह दो electron यह gain करेगा तब zero charge में चला जाएगा तब copper reduce हो रहा है zinc oxidize हो रहा है clear है इसलिए redox reaction है इस case में देखते हैं तो aluminium यहां three state में है इसका oxidation में zero हो जाएगा oxygen का तो charge general oxidation में minus two होता है total negative charge minus six होगा तो यहां पर chromium के उपर चार्ज क्या होगा plus three होगा ठीक है और यहां पर chromium three state में है इसलिए oxidation में zero होगा oxygen का यहां पर तो minus two होगा ठीक है minus two हो जाएगा रुक यह थरा सब्सक्राइज कर देता हूँ minus two और यहां पर charge हो जाएगा plus three तो aluminum जो है zero से plus three पर जा रहा है मतलब यह oxidize हो रहा है और chromium plus three से zero पर जा रहा है इसलिए plus three से zero पर जाना है मतलब plus three यहां पर तीन electron गेंग करेगा तो यह क्या हो रहा है reduce हो रहा है तो इस reaction में chromium जो है reduce हो रहा है aluminum oxidize हो रहा है इसलिए hole and hole यह reaction जो है redox reaction है तो आपने देखा कि यह metal displacement reaction भी आपका क्या है redox reaction है इसी तरह से non-metal displacement reaction जब देखते हैं तो इसमें metal और non-metal displaces another non-metal मैंने बोला है आपको metal यहां पर नील लिखा हुआ है यहां पर यह गलत है यह आपका क्या है metal है इसको आप correction कर लिजएगा metal और non-metal displaces another non-metal from its compound इसको बोलते हैं non-metal displacement reaction बोलते हैं यहां पर देखेंगे जैसे potassium है h2o में दिया गया यह koh बना दिया और h2 बना दिया तो potassium जो है metal है इसका oxidation नंबर क्या हो जाएगा इसका oxidation नंबर 0 होगा क्योंकि यह free state में h2o में oxygen का oxidation नंबर minus 2 और hydrogen का oxidation नंबर plus 1 koh में koh का यहां पर minus 1 charge होता और potassium का plus 1 charge होता है hydrogen का 0 होगा तो अब यहां पर देख रहे हैं कि hydrogen यहां पर plus 1 से hydrogen यहां पर plus 1 से 0 में जा रहा है मतलब यह gain of electron कर रहा है इसका मतलब है कि यह reduction कर रहा है और जो sodium है नहीं sodium नहीं potassium जो है वो 0 से plus 1 पर जा रहा है मतलब इसका क्या हो रहा है oxidation हो रहा है इसका मतलब है कि यहां पर hydrogen का reduction होगा और potassium का oxidation होगा इसके whole and solar reaction क्या होगा redox reaction होगा अगला example देखते है zinc HCl के साथ जब reaction करेगा तो zinc oxidation नमर क्या हो जाएगा 0 ठीक है zinc oxidation नमर 0 होगा क्योंकि free state में है Cl का क्या होगा minus 1 और H plus का plus 1 तो यहां पर hydrogen का 0 Cl का minus 1 zinc का यहां पर क्या हो जाएगा plus 2 हो जाएगा देखे है तो zinc यहां पर 0 से plus 2 में जा रहा है तो यहां पर क्या हो रहा है Oxidation हो ओगा और जो HCl है इसमें जो hydrogen जो है वो plus 1 से 0 पर जा रहा है इसलिएuffy का हो रहा है Reduction हो रहा है इसमें भी आपका oxidation reduction simultaneously हो रहा है इसलिए यह भी आपका क्या है redox reaction हो प्लेयर हो गया होगा अब इसमें जो displacement reaction है इसमें हम लोग देखते हैं double displacement reaction क्या आपका redact reaction होता है ठीक है तो next slide में चलते हैं तो double displacement reaction में एक example लेते हैं acid base reaction लेंगे ठीक है acid base reaction जैसे NaOH plus sodium hydroxide plus HCl जब यह reaction करेगा यह sodium prodide बनाएगा और H2O form करेगा ठीक है तो जब यह sodium है sodium है इसका oxidation पर क्या हो जाएगा plus 1 यहां पर oxygen का क्या हो जाएगा minus 2 minus 2 और hydrogen का हो जाएगा plus 1 chlorine का minus 1 hydrogen का plus 1 यहां पर plus 1 और chlorine का minus 1 इसी तरह से oxygen का minus 2 और hydrogen का अब यहां पर देखते हैं sodium plus 1 है यहां भी plus 1 है chlorine minus 1 है यहां भी minus 1 है oxygen minus 2 है यहां भी minus 2 है hydrogen यहां पर यहां भी plus 1 है इसका मतलब है कि किसी में भी oxidation number change नहीं हो रहा है मतलब no loss or no gain हो रहा है इसमें simply क्या होता है ion का exchange होता है इसमें case में क्या होगा कि यह जो na plus ion होता है वो cl minus ion के साथ जाकर na cl बना देता है और जो h plus है वो oh minus के साथ combine करके h2o बना देता है इसलिए हम लोग double displacement reaction को simply बोलते हैं double displacement reaction is defined as the exchange of the reaction in which the exchange of ions takes place इस reaction में ions का exchange होता है और product बनता है उसको हम लोग बोलते हैं double displacement reaction reaction इसमें कोई भी charge change नहीं होता है जो इधर चार्ज है उतना है इधर चार्ज है इसका मतलब है no electron displacement इसलिए double displacement reaction जो है यह redox reaction नहीं है not to redox reaction इस इसका अपनोट करेंगे तो अगले हम लोग अगले reaction में आते हैं जिसको बोलते हैं disproportionation reaction तो जो लास्ट आपका redox reaction है वो है disproportionation reaction यह एकदम अलग है इसमें यह आप reactions पहले नहीं पढ़े हैं बादबा की जो reactions था वो आप oxidizing agent की तरह भी काम करेगा और reducing agent की तरह भी act करेगा तो यहां पर देखिए यह क्या लिखा हुआ disproportionation reaction and element in one oxygen state is simultaneously oxidized and reduced तो मैंने आपको बोला था को एक element oxidize भी करेगा को एक substance एक oxidize भी करेगा reduce भी करेगा ठीक है one of the reacting substance in our disproportionation reaction always contain an element that exists in at least one oxidation state ठीक है रिखे यहां पर contains an element that can exist in at least three different oxidation state ठीक है three different oxidation state में होता है इसका मतलब है कि disproportionation reaction उस वैसा type of reaction है जिसमें एक element three different oxygen state में होता है कभी कोई substance oxidize भी करेगा reduce भी करेगा यह condition आपको ध्यान रखना है तभी यह आपको होगा अब जैसे देखिए example देखिए है एस्टू ओटू ठीक है यह reaction में आपको ऐसा लिखाया यहां पर आयरो छूट गया यहां पर एस्टू ओटू और यहां पर two होता है और hydrogen का plus one होता है इसको कहते है hydrogen peroxide ठीक है hydrogen peroxide ठीक है तो total plus two charge हुआ मैंस तू चार्ज हुआ अब यहां पर देखिए oxygen का oxidation में मैंस तो और hydrogen का क्या हो जाएगा plus one तो टोटल चार्ज हो गया कितना plus two और यहां पर minus two oxygen का हो जाएगा zero तो oxidation number of oxygen क्या होगा एक से लिखते हैं oxidation number of oxygen क्या हो गया oxygen का यहां पर हो गया minus one यहां हो गया minus two और यहां हो गया zero मैंने बुला था कि एक element अपना three different oxygen state होता है यह minus one minus two zero है ठीक है अब यहां पर देखिए कि कि जब यह minus one से minus two पे जाएगा तो electron gain करेगा गेन करेगा तो यह क्या करेगा reduction करेगा और यहां से जब minus one से zero पे जाएगा तो यह एक electron loss करेगा तो यह हो जाएगा oxidation इस case में जो H2O2 है यह oxidize भी कर रहा है और reduce भी कर रहा है oxidizes as well as reduces ठीक है तो H2O2 जो है act as oxidizing agent as well as reducing agent ठीक है तो वैसा reaction जिसमें एक element three different oxygen state में प्रेजेंट हो और उसमें जो एक substance हो वो oxidize भी करें reduce के भी करें इसका मतलब है कि वो oxidizing agent और reducing agent दोनों होगा वैसे reaction को आप बोलते हैं disproportionation reaction तो यह आपका था यह आप note कर लिजे यह आपका था पूरा का पूरा types of redox reaction complete हो गया ठीक है तो करने वाले हैं difference between oxidation number and valency ठीक है oxidation आपका लिए पर सक्के हैं तो oxidation number is the residual charge left on an atom when other atoms are removed as iron तो इसके बोलता है कि अगर को एक element कि किसी compound से remove क्या जाता है तो इसके पर जो रिचार्ट होगता है वो इसका oxidation नमर होता है पर एक्जांपल जैसे हम यहां पर एने-स यह देखते हैं एने-स यह में एने और प्लस वन चार्ड होता है तो यही आपका oxidation नमबर है sodium का प्लस वन और प्लस वन और मैं इसका आपको दूसरा भी definition बता चुका हूं कि जब एक element pure state या free state से combined state में जब convert होता है तो डूटो loss or gain of electron उनके पर जो charge develop होता है वो इसका oxidation नमबर होता है बहुत ही simple है ठीक है और valency क्या है valency is the combining capacity of an element तो हम आगे इसका देखते हैं इसके बारे valency the combining capacity of an element that is during any chemical combination or reaction the number of electron donated or accepted or shared by an element is called valency तो जग पर एक element chemical reaction करने के दौरान या chemical combination करने के लिए जितना electron loss या gain करता है या share करता है वह इसकी valency होती है ठीक है एक example सो देखते हैं जैसे यहाँ पर sodium है तो sodium का atomic नमर जो होता है वह 11 होता है इसका electronic configuration 281 होता है sodium metal है इसलिए यह electron loss करेगा क्योंकि इसको update complete करने के लिए एक electron loss करना पड़ेगा तो chemical combination करने के लिए इसको एक electron loss करना है इसलिए इसकी जो valency होगी यह क्या होगा वन होगा ठीक है valency को positive यह negative में हम नहीं दिखाते है ठीक है यह अपका full number में आता है ठीक है 1 2 3 4 तो sodium एक electron loss किया है इसलिए sodium की valency क्या होगी valency of sodium is 1 तेक है उसी तरह से magnesium है magnesium 12 atomic number electronic configuration 282 magnesium अब chemical reaction करने के लिए क्या करेगा अपना update complete करने के लिए 2 electron loss करेगा इसलिए magnesium 2 electron loss करके mg plus 2 में convert होगा तो magnesium की जो valency होगी यह 2 होगा ठीक है 2 होगा ऐसी तरह से अगर हम देखते है chlorine का atomic number 17 होगा electronic configuration 287 होगा chlorine chemical reaction करने के लिए अपना update complete करने के लिए एक electron gain करेगा तो chlorine की भी valency क्या होगी chlorine की भी valency 1 होगा ठीक है electron chlorine यहाँ electron gain करेगा ठीक है इसलिए इसकी भी valency 1 होगा ठीक है तो यह आपकी valency के concept अप्पर clear हो गया होगे अब आते हैं फिर से oxidation number can be zero oxidation number क्या हो सकता है zero हो सकता है ठीक है जैसे यहाँ पर दिया हुआ है CH2 BR2 तो CH2 BR2 यहाँ पर bromine आपका halogen elements है इनका जिंदल oxidation number क्या होता है माइनस वन हाइड्रोजन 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 नॉन मेटल है लेकिन इसलिए इसके उपर चार्ड रोगा प्लस वन क्योंकि हाइड्रोजन एक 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 करेगा जब तो हाइड्रोजन दो इलक्ट्रोजन दे दिया और ब्रोमीन दो इलक्ट्रोजन ले लिया तो कार्बन के उपर क्या चार जाएगा जिरो नहीं करेगा इस तरह से यहाँ पर कार्बन और जीरो हो रहे है और आप जानते है कि कोई भी जस्जेर डिल सिर्षन प्रेल अवाजर्षन अन्या तो फार होता है जिरो उनला हो सकता है लेकिन बैलन सीमें मैंने यहाँ लिख्फा है टे ओक को यहाँ छीज जऑ कि यहा पर मैं लिखता हूं एक्सप्त नॉविल गैसीज नोवल गैसेज जो ग्रूप 18 elements हैं helium, neon, argon, krypton, xenon, redon यह जो elements होते हैं group 18 elements इनको गैसेज बोलते हैं इनके update complete होते हैं यह reaction में participate नहीं करना चाहता है इसलिए इनको inert elements भी हम लग बोलते हैं इसलिए इनका वालंसी होते हैं वोग जिरू होते हैं और other elements की बारंजी 0 हो ही नहीं सकती, इसलिए मैं नहीं यहां लिख गया है, it cannot be 0, clear हो गया होगा आपको, ठीक है, third point पर आका oxidation नमर में, it refers to the, it refers to the charge which can be positive or negative, ठीक है, तो यहां पे जो oxidation नमर क्या है, वो एक charge है, positive या negative, ठीक है, fractional में भी हो सकता है, तो oxidation नमर charge को refer करता है, ठी की CuCl2, अब क्लोरीन का oxidation नमर क्या होगा, minus 1, अब क्लोरीन जो है, दो क्लोरीन दो electron गेन करेगा, तो copper के ओपर क्या charge होगा, plus 2, ठीक है, यहां पे plus में भी आ रहा है, और minus में भी आ रहा है, लेकिन जब हम बलेंसी में आते हैं, it is only a number, बलेंसी ना positive में होता है, ना negative में होत है, it is not assigned as positive or negative, तो यहां जब हम CuCl2 का देखते हैं, तो copper की वेलंसी आपकी 2 होगी, और chlorine की वेलंसी 1 होगी, अब इसको positive और negative में नहीं दिखाते हैं, अब देखते हैं, oxidation नमर में, तो it can have a fractional value, oxidation नमर में किसी भी elements का oxidation में fractional हो सकता है, तो यहां मैं आपको दिखाया है, कि जो sulfur का oxidation number K2S2O8 में प्लस 5 by 2 है, तो oxidation number fractional हो सकता है, लेकिन वेलंसी fractional नहीं हो सकता है, यह whole number होगा, it is always a whole number, since atom always combine in simple whole number, जो combine करता है, वो whole number में करता है, जैसे जेखो, मैंने यहां पर दिखाया, कि CA, तब calcium और chlorine की बीच में, आपकी combination हो रही है, chemical reaction हो रही है, chlorine की valency 1 होती है, और calcium की valency 2 होती है, हम combine करेंगे, तो इस तरह से combine करते हैं, और यह बन जाता है, CA, CL2, तो यहां पर जो combination हो रहा है, वो whole number में हो रहा है, यहां पर fraction में नहीं होता है, इसलिए, हम यहां पर क्या ल जो valency होता है, वो whole number में combine होता है, इसलिए, valency हमेसा whole number होगा, तेक है, 5th point कर आते हैं, oxidation number, oxidation number of an element can be different in different compounds, oxidation number ऐसा नहीं है, कि एक element का हर जगा oxidation number same होगा, कुछ खास elements होते हैं, जैसे alkaline metals का plus 1 होता है, alkaline earth metals का plus 2 होता है, fluorine का minus 1 होता है, hydrogen का plus 1, minus 1 होता है, general oxidation number oxygen का minus 2 होता है, लेकिन other elements के oxidation variable होते हैं, different different compounds में oxidation में vary कर सकता है, तेक है, जैसे यहां पर, मैंने आपको बताया है कि CH4, C2H6, CS3BR, C2H2, CH2BR2, CCL4, CHBR3, इन सभी में जो oxidation number carbon का होगा, मैंने हमके लिखा है, oxidation number oxidation number of carbon, क्या क्या होगा, तो CH4 में plus minus 4 होगा, C2H6 में minus 3 होगा, CS3BR में minus 2 होगा, अब देखिए, फड़ा से मैं इसका प्संधा देता हूँ, जैसे, CH4 है, ठीक है, तो hydrogen is lesser electronegative than carbon, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, plus 1 होगा, plus 1 होगा, तो carbon के उपर क्या, total positive charge कितना होगा, plus 4 होगा, तो carbon के उपर क्या होगा, minus 4 होगा, अब आते हैं, C2H6, C2H6, तो hydrogen का non-metal के साथ oxidation number positive होता है, plus 1 होता है, अब यहाँ पर total positive charge कितना होगा, plus 6, अब दो carbon को आपको पूरा करना है, तो यहाँ पर क्या होगा, minus 3, G2 is a 6, minus 6, तो plus 6, minus 6 होगा, इस तरह से करना है, अब जैसे देते हैं, CCl4 पे, CCl4 पे अब जानते हैं, chlorine is more electrode negative than carbon, तो chlorine का oxidation number क्या होगा, minus 1, तो carbon का क्या होगा, plus 4, अब देख रहे हैं, कि carbon का oxidation number different compounds में different different है, इसलिए हम यह नहीं कह सकते, कि एक element का oxidation number different different compounds में same होगा, ऐसा नहीं है, वो variable हो सकता है, तो valency के case में आते हैं, तो एक element की valency जो होती है, तो it is fixed in all its compound, that is valency of carbon, यहाँ पे मैं valency of carbon कहीं बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे valency of carbon 4 होगा, चाहे कोई भी compound हो, CH4 हो, C2H6 हो, CS3, BRO, मैंने same compound दोने में लिये हैं, लेकिन उस case में, यहाँ पे आप देख रहे हैं, कि जो carbon की valency 4 है, और यहाँ पे carbon की oxidation number है, वो minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, plus 4, plus 2, यह सब हो रहा है, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा, clear हो गया होगा, और last point मैंने लिखा है, oxidation number में, कि oxidation number of an element can be variable, but variation is very large, मैंने आपको बताया था, oxidation number variable होता है, लेकिन variation भी बहुत large होता है, जैसे oxidation number of, मैं nitrogen की बाद कर रहा हूँ, अब compounds मैंने क्या क्या लिया, N2O, NO, N2O3, NO2, N2O5, N2, इस तरह से लिया, अब देखिए oxidation में क्या क्या हो रहा है, अब सभी का oxidation number, आप सभी compounds में, nitrogen में, oxidation में आप calculate कर सकते हैं, oxygen is more electron negative than nitrogen, इसलिए oxygen का, जो oxidation number होगा, वो आपका क्या हो होगा, minus 2 होगा, जैसे मैं देखता हूँ, N2O में, तो oxygen का, यहाँ पर minus 2 oxidation number होगा, तो nitrogen is lesser electron negative than oxygen, इसलिए, इसके उपर क्या total charge हो जाएगा, यहाँ पर total charge होगा, minus 2 पर, यहाँ पर हो जाएगा, plus 1, 2 into plus 1, plus 2 हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से, आप देखते हैं कि, N2O में, आ आपका plus 1 हो रहा है, लेकिन जो हम N2O की बात करते हैं, तो यहाँ पे भी oxygen का, minus 2 रहेगा, तो nitrogen का, यहाँ पर क्या हो जाएगा, plus 2, इस तरह से different compounds में, आप nitrogen का oxidation में, आप calculate कर सकते हैं, ठीक है, तो आप देखते हैं कि, जो variation है, वो बहुत large है, तो इतना से, यह सब जो है, आपका differences है, आप इसको note कर लें, आप इसको note कर लें, screenshot लें, ठीक है, और आप समझ गया होंगे कि, यहाँ पर oxidation number और valence का क्या difference है, clear हो गया होगा आपको,